दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel career makers में। कल हमने बात की थी औसत में औसत चाल की, आज हम बात करेंगे औसत में संख्याओं पर आधारित प्रश्नों की। आज जो हमारा टॉपिक है वो है AVERAGE नंबर बेस्ड, और चूंकि हमने कल टाइप वन रखा था इसलिए आज का टाइप रहेगा टाइप टू। पहला सवाल आपके स्क्रीन पर यह रहा। सवाल आपसे क्या कह रहा है, छह सात ग्यारह आठ एक्स तीन चौदह का समांतर माध्य। एक बात यहां पर समझने की जरूरत है, चाहे मैं बात समांतर माध्य की करूं चाहे मैं बात औसत की करूं, ये दोनों ही चीजें समांतर माध्य, माध्य का मतलब होता है बीच का। तो जब समांतर माध्य की बात की जाए चाहे औसत की बात की जाए, औसत का मतलब भी होता है बीच का। दो तीन चीजें यहां पर आप लोगों को समझने की आवश्यकता है। पहली बात तो यह कि औसत का मतलब होता है बराबर का बंटवारा। अगर एक के पास दस, दूसरे के पास भी दस, तीसरे के पास भी दस, मतलब तीनों का औसत कितना होगा, दस। ठीक इसी तरीके से अगर तीन संख्याएं लिखी हुई है दस, बारह और चौदह, और दो, अंतर इन दोनों का समान है, दो का अंतर है, मतलब यहाँ का जो औसत हो जाएगा वो बारह, इसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। अगर मैं बात करूं औसत की, तो औसत बराबर होता है आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या। अब यहां पर सवाल में आपसे क्या कह रहा है, सवाल आपसे यह कह रहा है छह सात ये कुछ आंकड़े दिए गए हैं, six plus seven plus eleven plus eight plus x plus three plus fourteen. अब ये संख्याएं कितनी है टोटल, सात, और इनका जो औसत है आठ। यहां एक बात ध्यान रखिएगा, ऐसे भी कह सकते हैं कि योग बराबर होता है औसत गुणे संख्या। अब यहां पर देखिए आंकड़ों का योग कितना है, अगर इसको जोड़ने की बात आएगी तो ग्यारह आठ उन्नीस और एक बीस, छह छह बारह बीस बारह बत्तीस, बत्तीस और तीन पैंतीस, चार उनतालीस दस उनचास, मतलब उनचास प्लस एक्स बराबर है सात गुणे आठ, मतलब छप्पन। तो x की वैल्यू हो जाएगी छप्पन माइनस उनचास, मतलब x की वैल्यू कितनी है, सात। अब अगर मैं आगे की बात करूं, दूसरा सवाल देखते हैं। उसके पहले मैं कुछ चीजें आप लोगों को समझा देता हूं। दूसरा सवाल, औसत जब संख्याओं का निकाला जाता है तो यहां कुछ चीजें आप लोग नोट कर लीजिए। पहला है समान अंतर वाली संख्याएं।
इसके अंतर्गत कौन कौन सी संख्याएं आती हैं? समान अंतर वाली संख्याओं के अंतर्गत संख्याएं आती हैं सम, विषम, प्राकृत और गुणज। ठीक इसी तरीके से असमान अंतर वाली जो संख्याएं हैं, ध्यान रखिएगा गुणज को अपवर्त भी बोलते हैं। असमान अंतर वाली संख्याएं कौन कौन सी होती हैं? जितनी भी अभाज्य संख्याएं हैं वो सब समान अंतर की होती हैं। अभाज्य संख्या और कौन सी होती है? आंकड़े। इनका जो औसत होता है समान अंतर वाली संख्याओं का, वो होता है पहली प्लस अंतिम बटे दो। और इनका जो औसत होता है, इनका औसत होता है योग बटे संख्या। अब इसी तरीके से अपन एक काम करते हैं, इसमें एक चीज और पढ़ लेते हैं। जब इनकी बात करेंगे कि इनका औसत कैसे निकाला जाएगा तो कुछ फॉर्मूले आप लोग लिख लीजिए। प्राकृत संख्याओं का औसत, या ऐसे कर लीजिए प्रथम n, प्राकृत संख्याओं का औसत बराबर होता है n plus one upon two. प्रथम n सम संख्याओं का औसत बराबर होता है n plus one. प्रथम n विषम संख्याओं का जो औसत होता है वो होता है n। ये फॉर्मूले आप लोग नोट कर लीजिएगा। अभी जब हम समांतर श्रेणी पढ़ेंगे तो दोबारा हमें इन फॉर्मूलों की आवश्यकता पड़ेगी। इन सारे फॉर्मूलों में अगर n का मल्टीप्लिकेशन कर दिया जाए तो ये योग बन जाता है। बात करते हैं इस सवाल की। सवाल आपसे कह रहा है प्रारंभ से 25 लगातार सम संख्या, सम संख्याओं का औसत हमने क्या लिख रखा है? N plus one, और n की वैल्यू यहां पर कितनी दी हुई है? 25। सिंपली इसका आंसर हो जाएगा 25 प्लस वन मीन्स कितना है इसका औसत? 26। बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है? अगला सवाल हमसे कह रहा है 100 से कम सभी विषम संख्याओं का औसत होगा। यहां पर आपको प्रथम संख्या की बात नहीं की गई है, 100 से कम, 100 से कम। अब यहां पर एक बात तो निश्चित है कि बात किसकी हो रही है? विषम संख्या की। और विषम संख्या किसमें आती है? समान अंतर वाली संख्याओं पे। और समान अंतर वाली संख्याओं में अगर प्रथम n संख्याओं की बात नहीं की जा रही है, इसका तात्पर्य है कि आपको फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा first plus last upon two, जो आपको लिखाया जा चुका है। तो यहां पर 100 से कम की जो पहली संख्या है वो कितनी है? 1, और जो आखिरी संख्या है वो कितनी है? 9। औसत के लिए बटा दो, मतलब उत्तर हो जाएगा 100 बटे दो बराबर कितना? 50। या ध्यान रखिएगा ये फॉर्मूला क्या है? First number plus last number upon two.
बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है? प्रथम 50 विषम संख्याओं का औसत। विषम संख्याओं का औसत, जब प्रथम n विषम संख्याओं का औसत कितना होता है? N। तो प्रथम 50 विषम संख्याओं का औसत, यहां पर n की वैल्यू कितनी है? 50 है, और यही इसका औसत है। बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है? प्रथम 40 सम संख्याओं का औसत। 40 सम संख्याओं का औसत, सम संख्याओं का औसत कितना होता है? प्लस वन, जहां पर n की वैल्यू कितनी है? 40, तो इसका आंसर हो जाएगा सिंपली 40 प्लस एक बराबर कितना हो जाएगा? 41। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है? प्रथम 50 प्राकृत संख्याओं का औसत। प्राकृत संख्याओं का औसत कितना होता है? n plus one upon two, जहां पर n की वैल्यू कितनी है? 50, तो 50 प्लस एक बटा दो, इक्यावन बटा दो, मतलब उत्तर कितना हो जाएगा? पच्चीस दशमलव पांच। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है? तीन के प्रथम n गुणजों का। मैंने अभी आपको बताया गुणज की जगह यहां पर अपवर्त शब्द का भी प्रयोग किया जाता है, और गुणज और अपवर्त संख्या किसमें आती है? समान अंतर वाली संख्याओं में। और समान अंतर वाली संख्याओं का औसत कितना होता है? पहली संख्या धनाखरी संख्या बटे दो। तो यहां पर किसकी बात हो रही है? तीन के प्रथम n गुणज। तो इसकी जो फर्स्ट नंबर है वो कितनी हो जाएगी? तीन गुणे एक मतलब तीन, और इसका जो लास्ट नंबर है ये कितना हो जाएगा? तीन गुणे नौ बराबर कितना? सत्ताईस। तो इसका जो AVERAGE है वो AVERAGE कितना हो जाएगा? तीन धन सत्ताईस बटे दो, मतलब तीस बटे दो। आपका आंसर कितना हो जाएगा? पंद्रह। यहां पर एक बात और भी है, डायरेक्ट अगर करने की बात की जाए तो नौ संख्या मैंने आपको बताया, औसत का मतलब होता है बीच का। अगर नौ संख्याएं प्राकृत संख्याएं लिखी हुई हैं तो उसमें बीच की संख्या होती है पांच। चूंकि तीन के गुणज की बात हो रही है तो इस सवाल को देख के भी किया जा सकता है कि तीन पचे पंद्रह। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? सात के प्रथम पांच गुणज। सेम सवाल, इसका जो फर्स्ट नंबर है वो कितना है? सात गुणे एक मतलब सात। सेकंड नंबर है ये कितना है? सात गुणे पांच मतलब पैंतीस। तो इसका जो AVERAGE है वो कितना हो जाएगा? सात धन पैंतीस बटे दो मतलब बयालीस बटे दो, मतलब आंसर कितना है? इक्कीस। पांच गुणज में एक बात ध्यान रखिएगा, बीच की संख्या एक दो तीन चार पांच, बीच में तीन है, सात के गुणज की बात हो रही है इसलिए आंसर सात एक इक्कीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन तीन के प्रथम पांच गुणज सेम है, कर सकते हो आप। दस के प्रथम पांच अपवर्त, अपवर्त बोले चाहे गुणज बोले ये सेम ही होते हैं। इस सवाल की बात करते हैं, पांच क्रमिक विषम संख्याओं का औसत 21 है, तो चौथी संख्या क्या होगी जब इसे अवरोही क्रम में सजाया जाए। मैंने आपको पहले भी बताया कि औसत का मतलब होता है बीच की संख्या।
जैसे उसने बोला कि पांच क्रमिक विषम संख्याओं का औसत 21 है, मतलब 21 कहां पर है? बीच में। बात किसकी हो रही है? विषम संख्याओं की। तो विषम संख्याओं की 21 के पहले विषम कौन सी है? 19, और ये कौन सी है? 17। अगर मैं इसके बाद की बात करूं तो दो संख्या और ये 25। अब आपसे कह क्या रहा है, चौथी संख्या क्या होगी जब इसे अवरोही क्रम में सजाया जाए। अवरोही क्रम के समान जो मतलब क्या हुआ कि बड़ी संख्या पहले, छोटी संख्या बाद में। अब अगर आप गिनेंगे तो ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ, मतलब आपका उत्तर कितना है? 19। ये सब करने की भी जरूरत नहीं थी, यहीं से भी आप गिन सकते थे, क्योंकि हमने किस क्रम में सजा दिया था, हमने सजा दिया था आरोही। सवाल में आपको बोल रहा था अवरोही, मतलब उल्टे क्रम से गिनना था, तो first, second, third and fourth, मतलब आंसर हमारा कितना था? 19। बात करते हैं अगले सवाल की। अगले सवाल में बोल रहा है प्रथम 25 सम संख्याओं के औसत में प्रथम 25 विषम संख्याओं के औसत का अंतर क्या होगा। प्रथम 25 सम संख्या, किसकी बात हो रही है? 25 सम संख्या। सम संख्याओं का औसत कितना होता है? N plus one. फिर बात हो रही है प्रथम 25 विषम, इसका औसत कितना होता है? N, मतलब इसका औसत कितना हो जाएगा? N की वैल्यू 25 है, मतलब ये कितना है? 26, और ये कितना है? 25। अगर इन दोनों के अंतर की बात की जाए तो 26 माइनस 25 का आंसर कितना आ जाएगा? 1, और यही होगा आपका उत्तर। अगले सवाल की बात करें, प्रथम 15 सम संख्याओं के औसत में प्रथम 10 विषम संख्याओं के औसत को घटाने पर परिणाम 10 से कितना अधिक आएगा। प्रथम 15 सम संख्याओं का औसत, प्रथम 15 सम संख्याओं का औसत मैंने आपको बार बार बताया, इसका मान कितना है? N plus one. प्रथम 10 विषम की बात की जाए मतलब n, तो इसका औसत कितना है? 15 प्लस एक मतलब 16, इसका औसत कितना हो जाएगा? 10। अब आपसे कह रहा है प्रथम 15 सम संख्याओं के औसत में 10 विषम संख्याओं के औसत को घटाना है, मतलब 16 माइनस दस बराबर कितना हो जाएगा? 6। अंतर आपका कितना आ गया? 6। घटाने पर परिणाम 10 से कितना अधिक है, 10 से कितना अधिक है। बात जब अधिक की हो रही हो, बात जब कम की हो रही हो, या बात जब अंतर की हो रही हो, तीनों का मतलब एक ही है, मतलब दोनों संख्याओं का आपको अंतर निकालना है। सवाल आपसे कह रहा है कि ये जो 6 है ये इस 10 से कितना अधिक है। अगर इस सवाल को आप करोगे तो 6 माइनस टेन is equal to उत्तर कितना आ जाएगा आपका? माइनस में 4। अगला सवाल, प्रथम 20 संख्याओं का औसत 15 है, प्रत्येक संख्या में 4 जोड़ दिया जाए। यहां पर आप लोग कुछ लिख लीजिए। सवाल में यह दिया रहता है यदि n संख्याओं का औसत एक्स। पहली स्थिति क्या आएगी? प्रत्येक में, प्रत्येक संख्या में ए जोड़ने पर नया औसत कितना हो जाएगा? X plus ए। चूंकि हर संख्या में ए जुड़ा है और मैंने आपको बताया है कि औसत का मतलब होता है बराबर का बंटवारा, चूंकि सभी संख्याओं में ए जोड़ दिया गया है तो औसत में अपने आप ही ए जुड़ जाएगा। दूसरी स्थिति इसमें क्या बनती है? प्रत्येक संख्या में ए घटाने पर नया औसत कितना हो जाएगा? X minus ए। तीसरी स्थिति क्या बनती है? प्रत्येक संख्या में ए का गुणा करने पर नया औसत कितना हो जाएगा? X गुणे ए। और प्रत्येक संख्या में ए का भाग देने पर नया औसत कितना हो जाएगा? X बटे ए। मतलब ये हुआ कि जो भी आप प्रत्येक संख्या के साथ करेंगे वही चीज औसत के साथ हो जाएगी, क्योंकि ये हर संख्या के साथ हो रहा है। और औसत का मतलब ही क्या होता है? बराबर का बंटवारा। चूंकि सभी के साथ हो रहा है तो सभी उतना उतना कम हो जाएंगी या उतना उतना बढ़ जाएंगी या उतने गुना हो जाएंगी। अब इस सवाल की अगर मैं बात करूं तो सवाल आपको क्या कह रहा है? 20 संख्याओं का औसत कितना है? 15। प्रत्येक संख्या में कितना जोड़ दिया गया है? 4। अगर प्रत्येक संख्या में 4 जोड़ा गया है तो औसत में भी कितना जुड़ेगा? 4 जुड़ेगा। तो इन संख्याओं का नया औसत कितना हो जाएगा? 15 प्लस 4 बराबर कितना हो जाएगा? आपका उत्तर कितना हो जाएगा? 19। बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल आपसे क्या कह रहा है? 15 संख्याओं का औसत 14 है, प्रत्येक संख्या में 3 घटा दिया जाए तो इन संख्याओं का औसत क्या होगा? प्रत्येक संख्या में 3 घटाया गया है तो औसत में भी 3 घटेगा, औसत में 3 घटेगा, हमारा औसत कितना है? 14 है। 14 में से 3 को माइनस कर दीजिए, आंसर आ जाएगा 11। अगले सवाल की बात करते हैं, 12 संख्याओं का औसत कितना है? 12। यह ध्यान दीजिएगा, संख्याएं भी 12 हैं और औसत भी 12 है। प्रत्येक संख्या में कितने गुणा कर दिया गया? 3 से। जब प्रत्येक संख्या में 3 से गुणा होगा तो औसत में भी 3 से गुणा होगा, और हमारा औसत कितना है? 12 है। प्रत्येक संख्या में 3 का गुणा हो रहा है, औसत में भी 3 का गुणा हो गया, मतलब उत्तर कितना हो गया? 36। अगले सवाल को देखते हैं, 6 संख्याओं का औसत कितना है? 9 है। प्रत्येक संख्या में 2 से भाग कर दिया जाए तो इन संख्याओं का नया औसत क्या होगा? सीधी सी बात है, प्रत्येक संख्या में 2 का भाग दिया गया है तो औसत में भी 2 का भाग जाएगा, और औसत कितना है? 9 है, तो 9 बटे दो मतलब उत्तर कितना हो जाएगा? 4.5।
अगले सवाल की बात करते हैं। अगला सवाल आपको कह रहा है पंद्रह लगातार सम संख्याओं का औसत अठारह है, तो सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या का अंतर ज्ञात करें। अब इसमें मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, अभी अभी हमने पढ़ा कि first number plus last number बराबर कितना होगा, first plus last is equal to कितना होता है, AVERAGE. अगर मैं बात करूं फर्स्ट प्लस लास्ट का योग कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा AVERAGE इंटू टू। लेकिन यहीं पर अगर लास्ट माइनस फर्स्ट की बात करें, लास्ट माइनस फर्स्ट, यहां पर दो स्थितियां बनती हैं। पहला यह है कि अगर संख्या प्राकृत है तो कितना अंतर आएगा, एन माइनस वन, और अगर संख्या सम या विषम है तो उत्तर कितना आएगा, n minus one into two. ध्यान रखिएगा एन संख्याओं की संख्या है। सवाल आपको कह रहा है पंद्रह लगातार सम संख्याओं का औसत कितना है, अठारह है, तो सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या का। जैसे एक, एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, जैसे मान लीजिए तीन संख्याएं हैं, तीन संख्याएं कौन सी है, तीन, पांच और सात। संख्याएं कितनी है, तीन है। अब आपसे वो इसी सवाल में बोल देता कि तीन लगातार विषम संख्याओं का औसत कितना है, पांच है, तो सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या का अंतर, इन दोनों का अंतर कितना आ जाएगा, चार। संख्याएं टोटल कितनी थी, तीन थी, मतलब n की वैल्यू कितनी थी, तीन थी। तो अगर मैं इसको फॉर्मूले में पेस्ट करता तीन माइनस एक गुणे दो, मतलब उत्तर कितना हो जाता, चार, और यही आपका उत्तर था। ठीक यही चीज यहां पर बोला, पंद्रह सम संख्याओं का औसत कितना है, अठारह है। बात किसकी हो रही है, सम की। अगर सम की बात हो रही है तो फार्मूला कौन सा इस्तेमाल होगा, n minus one into two. तो पंद्रह संख्याओं की बात हो रही है, मतलब पंद्रह ऋण एक गुणे दो, उत्तर हो जाएगा चौदह गुणे दो बराबर अट्ठाईस, और यही आपके सवाल का जवाब है। यदि बारह लगातार विषम संख्याओं का औसत कितना है, सोलह है, ये भी विषम की बात हो रही है। कितनी संख्याएं हैं, बारह है, देख के ही आप बता सकते हो, बारह में एक घटा दिया ग्यारह गुणे दो, मतलब उत्तर कितना हो जाएगा, बाईस। बारह माइनस एक गुणे दो मतलब ग्यारह गुणे दो, आंसर कितना हो जाएगा, बाईस। बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है, एक क्रिकेटर छह लगातार पारियों में अड़तालीस, चौवन, बयालीस, जीरो, अठारह तथा छत्तीस रन बनाता है, उसका औसत ज्ञात करें। ये क्या दिया हुआ है, असमान अंतर की बात हो रही है। असमान अंतर की बात हो रही है इन द सेंस आंकड़े की बात हो रही है। और अगर आंकड़े में हम देखें तो आपको सवाल में टोटल कितनी पारियां हैं, एक क्रिकेटर छह पारियां खेल रहा है, तो इसका जो औसत है अड़तालीस प्लस चौवन प्लस बयालीस प्लस जीरो प्लस अठारह प्लस छत्तीस बटे कितना हो जाएगा, छह। अब थोड़ा सा जोड़ने घटाने में जरूर आप लोगों को कुछ तरीकों का इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे चौवन में बड़ी आसानी के साथ छत्तीस जुड़ सकता है क्योंकि जीरो आ जाएगा, चौवन छह साठ और तीस नब्बे। ठीक इसी तरीके से अड़तालीस और बयालीस ये भी नब्बे, नब्बे और नब्बे एक सौ अस्सी और अट्ठारह एक सौ आठ बटे छः, छः कम छः, छः अठे अड़तालीस, मतलब औसत कितना हो जाएगा इसका, अट्ठारह।
बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल बोल रहा है छह क्रमागत विषम संख्याओं का औसत 48 है तो न्यूनतम तथा अधिकतम संख्याओं का अंतर, चाहे सबसे बड़ी और सबसे छोटी बोले, सबसे छोटी का मतलब होता है न्यूनतम संख्या, सबसे बड़ी का मतलब होता है अधिकतम संख्या। वही चीज आपसे पूछी जा रही है। बात किसकी हो रही है? छह क्रमागत विषम संख्याओं की, मतलब उत्तर हो जाएगा six minus one into two, मतलब five into two is equal to कितना हो जाएगा? टेन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है, ए बी सी डी ई पांच क्रमागत विषम संख्याएं हैं तो उनका औसत क्या होगा? देख के ही बताया जा सकता है। क्रमागत चाहे विषम हो, चाहे सम हो, चाहे वो क्रमागत गुणज हो, प्राकृत हो, कुछ भी होंगी, औसत हमेशा बीच की संख्या होती है। और यहाँ बीच में कितना है? सी, और यही आपका उत्तर है। अगले सवाल की बात करते हैं। एक व्यक्ति ने पांच कलमें पांच रुपए प्रति कलम की दर से, छह कलमें छह रुपए प्रति कलम की दर से तथा नौ कलमें सात रुपए प्रति कलम की दर से खरीदी हो तो कलम का औसत मूल्य ज्ञात करें। सवाल में देखिए पांच कलमें पांच रुपए की, अब यहां पर योग गुणे संख्या होगा तो पांच कलमें पांच रुपए की दर से, छह कलमें छह रुपए की दर से तथा नौ कलमें सात रुपए की दर से। अब टोटल उसने कलमें खरीदी कितनी है? पांच कलम, छह कलम और नौ कलम, मतलब यहां पर मामला कितना हो गया? पच्चीस, ये छत्तीस और ये तिरसठ। अब देखिए तिरसठ और छत्तीस दोनों अपोजिट है, योग कितना होगा? निन्यानबे, एक और दे देंगे तो सौ, बचेगा कितना? चौबीस, मतलब एक सौ चौबीस बटे बीस है, जीरो हटाओगे दशमलव यहां लग गया, मतलब उत्तर कितना आ जाएगा? Six point two rupees. बात करते हैं अगले सवाल की। एक कक्षा में तीन विभाग है जिसमें अड़तीस, बत्तीस तथा चालीस छात्र हैं। इन विभागों में छात्रों की औसत आयु क्रमशः पंद्रह दशमलव तीन, सोलह दशमलव पांच तथा पंद्रह दशमलव नौ वर्ष है। देखिए इस सवाल को देख के ही लग रहा है सवाल थोड़ा सा कैलकुलेटिव है। और एक बात मैं आप लोगों को बता दूं, ऐसा कोई भी बच्चा जिसका कैलकुलेशन स्ट्रांग है वो हर सवाल में कम से कम दो से तीन सेकंड तो बड़ी आसानी के साथ बचा सकता है। और अगर पचास सवालों में हम दो दो सेकंड बचाएं, मतलब सौ सेकंड बनते हैं, और सौ सेकंड में आप कम से कम तीन सवाल करेंगे और तीन सवालों का डिफरेंस मतलब तीन नंबर का डिफरेंस और तीन नंबर का डिफरेंस, इसका मतलब ये हो गया कि आप रैंकिंग में कम से कम पाँच से छह हजार ऊपर निकल जाएंगे। तो मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि कैलकुलेशन थोड़ा सा अच्छा रखना जरूरी है। कैलकुलेशन के अलग से वीडियोस भी आपको आपके चैनल पर मिल जाएंगे, उन्हें भी लगातार देखिए, प्रैक्टिस कीजिए, निश्चित तौर पर आपके कैलकुलेशन में जबरदस्त तरीके का सुधार होगा। सवाल आपसे कह रहा है अड़तीस, बत्तीस और चालीस छात्र हैं। अड़तीस छात्रों का जो औसत है वो है पंद्रह दशमलव तीन, बत्तीस छात्रों का जो औसत है वो है सोलह दशमलव पांच और चालीस छात्रों का जो औसत है वो है पंद्रह दशमलव नौ।
अब टोटल जो छात्र हैं वो कितने हैं? अड़तीस, बत्तीस और चालीस। अब देखिए अगर मैं गुणा करने की बात करूं, यहां पर अड़तीस है, अड़तीस का मतलब होता है चालीस माइनस दो, इसको अगर मैं दो दे दूं तो ये तैतीस बन जाएगा, ये बचेगा सोलह। ठीक है, यहाँ पे चालीस का ये जीरो पहले ही आप उड़ा दीजिए और चार से गुणा मार दीजिए। सवाल में जो आपसे कहा जा रहा है इसको आप टुकड़ों में करने की कोशिश कीजिए। टुकड़ों में करने का मतलब ये हुआ चालीस माइनस दो, चालीस माइनस दो का मतलब एक बार दो गुना और फिर उसका डबल। इसका मैं डबल करूंगा तो पंद्रह दूनी तीस दूनी साठ और तीन दूनी छह दूनी बारह, मतलब कितना हो जाएगा ये इकसठ छह सौ बारह। कैसे हुआ ये? चालीस में अगर मैं पंद्रह दशमलव तीन का गुणा करूं तो पहली बात तो ये है कि ये और ये जीरो कैंसिल हो जाएंगे। एक सौ तिरपन मतलब डेढ़ सौ का डबल तीन सौ, तीन सौ का डबल छह सौ, तीन का डबल छह और छह का डबल बारह, मतलब कितना हो गया छह सौ बारह। और डबल आप निकाल ही चुके हो, डबल का कितना था पंद्रह दूनी तीस, तीस दशमलव छह प्लस कितना है ये, मैंने आपको बोला कि इसको आप सोलह गुणे दो कर दीजिए और इसको आप कर दीजिए सोलह दशमलव पांच। अगर इन दोनों का गुणा किया जाएगा तो बचेगा तैतीस, तो सोलह तिया अड़तालीस, सोलह तिया अड़तालीस और चार बावन। इसका ये दशमलव और ये दशमलव कैंसिल, डेढ़ सौ का डबल तीन सौ, तीन सौ का डबल छह सौ, नौ का डबल अठारह और अठारह का डबल छत्तीस, मतलब मामला कितना हो जाएगा छह सौ छत्तीस। यहां अगर जोड़ोगे आप तो ये तो तीस और साठ और दस सत्तर और चालीस कितना है एक सौ दस। ये आपका पूरा सवाल है। अब जोड़ने की भी मैं बात करूं, ये कितना है छह सौ, ये कितना है पांच सौ और ये कितना है छह सौ। अगर मैं बारह इसको दे दूं तो चालीस हो जाएगा और छत्तीस और दे दूं तो छिहत्तर हो जाएगा। तो छह पांच ग्यारह छह सत्रह, मतलब सत्रह सौ छिहत्तर दशमलव तीस दशमलव छह और बटे कितना एक सौ दस। घटाते टाइम पे जब भी दशमलव की बारी आती है एक बात हमेशा ध्यान में रखिएगा कि इसको पूरा मान लिया जाए। तीस दशमलव छह को हम कितना मान लेंगे इकतीस। इकतीस अगर मैं मानता हूं, इसको इकतीस घटाता हूं तो छह में एक गया पांच, सात में से तीन चला गया चार, ये सत्रह सौ पैंतालीस रहेगा और दशमलव कितना आ जाएगा, चूंकि छह को पूरा करने के लिए चार की जरूरत है, बचेगा एक सौ दस, जीरो और कैंसिल कर दीजिए, दशमलव यहाँ पे आ जाएगा। ग्यारह से अब इसको पूरे को काट दीजिए, ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह पच्चे पचपन, ग्यारह अठे अठासी, सात बचेगा, ग्यारह छक्के छाछठ, मतलब उत्तर कितना हो जाएगा पंद्रह दशमलव आठ छह। और यही आपके सवाल का जवाब है। बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है, पच्चीस परिणामों का औसत अट्ठारह है, उनमें से प्रथम बारह परिणाम। यहां पर एक बात समझिए जरा सा, यह है हमारी मान लीजिए सात संख्या। अब इसमें तीन तरह के कुल सवाल बनते हैं। पहला सवाल आपका बनता है, जैसे आपसे बोल दिया जाए कि सात संख्याओं का औसत बारह है, प्रथम तीन का दस है, अंतिम तीन का पंद्रह है, बीच वाली संख्या। एक सवाल इसमें यह पूछा जाता है। दूसरा सवाल इसमें यह पूछा जाता है, सात संख्याओं का औसत बारह है, प्रथम चार संख्याओं का औसत दस है, अंतिम चार संख्याओं का औसत पंद्रह है, पांचवी संख्या, चौथी संख्या। ठीक है, इसी में एक सवाल और पूछा जाता है, सात संख्याओं में से प्रथम छह का औसत दस है, अंतिम छह का औसत पंद्रह है, यदि प्रथम संख्या दस है तो अंतिम संख्या बराबर क्या हो। कुल मिलाकर के ये तीन तरह के सवाल आपके इसमें पूछे जाते हैं इस पूरे पैटर्न पर। यहां पर देखिए संख्याएं कितनी थी, सात, जिसमें से बात उसने की है प्रथम तीन और अंतिम तीन की, मतलब ये बात हो रही है प्रथम तीन और अंतिम तीन की, बीच वाली संख्या आपकी छूट गई, यही बीच वाली के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। अब यहां देखिए सात संख्याओं का औसत अगर बारह है मतलब योग कितना हो जाएगा चौरासी, प्रथम तीन का औसत दस है मतलब योग कितना हो जाएगा तीस, अंतिम तीन का औसत अगर पंद्रह है मतलब योग कितना हो जाएगा पैंतालीस। अब अगर इन दोनों की बात करूं तो ये कितनी संख्याएं हैं, छह संख्या, प्रथम तीन और अंतिम तीन छह संख्या, बीच में एक संख्या छूटी हुई तो इनका योग कितना है पचहत्तर, मतलब जो बीच वाली संख्या होगी वो हो जाएगी चौरासी माइनस पचहत्तर इज इक्वल टू कितना नौ। अगर मैं इस पर्टिकुलर सवाल की बात करूं तो यहां देखिए आप, ये हो गई प्रथम चार और ये हो गई अंतिम चार। यहां पर ये वाली जो संख्या है ये संख्या इधर भी गिनती में आ गई और इधर भी गिनती में आ गई, मतलब इसकी काउंटिंग क्या हो गई है डबल, और इसी संख्या के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। अब अगर मैं इस सवाल की बात करूं सात संख्याओं का औसत कितना है तो कितना है बारह है, तो योग कितना हो जाएगा बारह सते चौरासी। प्रथम चार का औसत अगर दस है तो योग कितना है दस चौके चालीस। अंतिम चार का औसत अगर पंद्रह है मतलब योग कितना है पचास, पंद्रह चौके साठ। अगर इन दोनों के योग की बात करूं तो ये कितनी है सौ, और ये कितने संख्याओं का योग है आठ संख्या का। अब ये सात से आठ हुआ क्यों, क्योंकि ये वाली संख्या इधर भी काउंट में आ गई और इधर भी काउंट में आ गई। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, सिंपली सौ में से आप चौरासी को घटा दीजिए, उत्तर कितना आ जाएगा इसका सोलह। ये तो आपके हो गए दो सवाल। अब हम बात करते हैं तीसरे टाइप के सवाल की। तीसरा टाइप का सवाल आपको बोला सात संख्याओं में से, ध्यान रखिएगा इन दोनों सवालों में औसत दिया हुआ था, इस सवाल में औसत नहीं दिया हुआ है। अब आपको बोला सात संख्याओं में से, यही सात संख्याएं हैं। अब ये प्रथम छह और अंतिम छह की बात कर रहा, मतलब छूट कौन सी रही है, पहली संख्या और आखिरी संख्या। अब सात संख्याओं में से प्रथम छह का औसत दस है, मतलब योग कितना है साठ। अंतिम छह का औसत पंद्रह है, मतलब योग कितना है नब्बे है, और इन दोनों का अंतर कितना है तीस है। यहां ध्यान दीजिएगा अंतिम वाली बड़ी है तो हम लिखेंगे क्या, last minus first is equal to कितना है तीस। अब प्रथम संख्या कितनी दे दी है उसने दस, यहाँ पे दस आ जाएगा, तो लास्ट माइनस दस इज इक्वल टू तीस, मतलब लास्ट इज इक्वल टू कितना हो जाएगा तीस धन दस बराबर कितना चालीस। इस पूरे पैटर्न पर केवल ये तीन तरह के सवाल ही पूछे जाते हैं। यहां पर पहले और दूसरे सवाल में मुझे नहीं लग रहा कि कोई बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर बोलेगा, अगर बोल दिया कि नौ संख्याएं हैं तो प्रथम चार अंतिम चार, मतलब नौ को आठ बना देता है। फिर बोलेगा प्रथम पांच अंतिम पांच, मतलब नौ को दस बना देता है। एक संख्या एक्स्ट्रा हो रही है या एक संख्या कम हो रही है। इस वाले सवाल में आपको केवल एक बात ध्यान में रखनी है, अगर अंतिम संख्या का योग ज्यादा आ रहा है तो फॉर्मूला होगा लास्ट माइनस फर्स्ट, अगर पहली संख्याओं का योग ज्यादा आ रहा है तो फॉर्मूला होगा फर्स्ट माइनस लास्ट। अब हम बात कर रहे हैं इस पर्टिकुलर सवाल की। सवाल आपसे क्या कह रहा है भाई, सवाल आपको कह रहा है पच्चीस परिणामों का औसत कितना है, पच्चीस परिणामों का औसत अट्ठारह है। पच्चीस परिणामों का औसत अट्ठारह है, मतलब पच्चीस संख्याओं का योग कितना हो जाएगा, पच्चीस गुणे अठारह, अठारह पंचे नब्बे, अठारह दूनी छत्तीस और नौ पैंतालीस, चार सौ पचास। प्रथम बारह संख्याओं का, किसकी बात हो रही है, प्रथम बारह का, तो प्रथम बारह का योग कितना हो जाएगा, बारह गुणे चौदह, मतलब बारह चौके अड़तालीस, बारह एक कम बारह और चार सोलह, एक सौ अड़सठ। अंतिम बारह का औसत कितना है, अंतिम बारह का, तो अंतिम बारह का योग कितना हो जाएगा, बारह गुणे सत्रह, मतलब बारह सते चौरासी, बारह एक कम बारह और आठ बीस। अब अगर मैं इनको जोड़ूंगा तो ये कुल संख्या कितनी है, चौबीस संख्या। अगर इनको जोड़ दिया जाए तो आठ चार बारह, छह एक सात, दो और एक तीन, मतलब जो आपकी बीच वाली संख्या है, मतलब जो तेरहवां परिणाम है, तेरहवां परिणाम कितना हो जाएगा, तेरहवां परिणाम हो जाएगा 450 माइनस तीन सौ बहत्तर, मतलब आपको घटाना कितना है, 400 में से घटाएंगे तो 28 आ जाएगा, 50 और है, मतलब उत्तर कितना हो जाएगा 78। और यही आपके सवाल का जवाब है। इसी तरीके के कुछ और सवाल आगे देख लेते हैं। इस सवाल को देखिए, सात संख्याओं का औसत कितना है, आठ। सात संख्याओं का औसत आठ है, प्रथम चार संख्याओं का औसत सात दशमलव आठ, मतलब सात संख्याओं का जो योग है वो योग कितना हो जाएगा? सात गुणे आठ बराबर कितना? छप्पन। प्रथम चार की बात हो रही है, प्रथम चार संख्याओं का योग कितना हो जाएगा? औसत कितना दिया हुआ है? सात दशमलव आठ, मतलब चार अठे बत्तीस, चार सत्ते अट्ठाईस और तीन इकतीस। अंतिम चार संख्याओं का औसत, अंतिम चार की बात हो रही है तो अंतिम चार का औसत कितना है? चार गुणे आठ दशमलव आठ, चार अठे बत्तीस, चार अठे बत्तीस और दो चौंतीस, मतलब ये कितनी संख्याएं हैं? ये संख्याएं हो गई आठ। तो ये कितना हो गया? चार, पांच और ये छह। अब अगर आपको कौन सी संख्या निकालनी है? चौथी संख्या, और चौथी संख्या कौन सी होगी? अभी अभी मैंने बताया था ये आठ संख्या, एक संख्या एक्स्ट्रा हो गई है इसमें। इसी पैंसठ दशमलव चार में से आप छप्पन को घटा दीजिए तो छप्पन चार सात, पांच चार नौ, नौ दशमलव चार, और यही आपका उत्तर है। बात करते हैं अगले सवाल के। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है? अगला सवाल हमसे कह रहा है पंद्रह संख्याओं का औसत सत्रह है, प्रथम सात संख्याओं का औसत तेरह, अंतिम सात संख्याओं का औसत पंद्रह, तो आठवीं संख्या ज्ञात करें। सेम पैटर्न का सवाल है, इसे आप लोग कर लीजिएगा। अगला सवाल कह रहा है दो संख्याओं का औसत यम है, उसमें से दो संख्याओं का औसत यम है, मतलब मान लीजिए कि अगर दो संख्याएं a प्लस बी है, इनका औसत अगर यम है तो योग कितना हो जाएगा? टू यम। इसमें से एक संख्या की वैल्यू कितना दे रहा है? N, तो दूसरी संख्या दूसरी संख्या b बराबर कितना हो जाएगा? टू एम माइनस एन, और यही आपके सवाल का जवाब है। बात करते हैं अगले सवाल की। सवाल आपसे कह रहा है ए बी सी डी और ई लगातार पांच विषम संख्याएं हैं जिनका औसत कितना है? पच्चीस है। मैंने आपको क्या बोला था? लगातार प्राकृत हो, लगातार सम हो, लगातार विषम हो, औसत हमेशा बीच वाला होता है। मतलब यहां पर सी की वैल्यू कितनी है? सवाल आपको ये बोल रहा है। औसत कितना बोल रहा है? औसत बोल रहा है पच्चीस, मतलब इसकी वैल्यू पच्चीस है। बात किसकी हो रही है? विषम संख्या की। सी और ई का गुणनफल, तो ये पच्चीस है तो ये सत्ताईस हो जाएगा और ये उनतीस हो जाएगा। आपसे सी गुणे ई पूछा जा रहा है, मतलब पच्चीस गुणे उनतीस, पच्चीस नहीं दो सौ पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास और बाईस बहत्तर, और ये आपके सवाल का जवाब है। अगला सवाल, अगला सवाल आपसे कह रहा है प्रथम दस परिणामों का औसत बीस है, बीस परिणामों का औसत दस है, तो सभी परिणामों को मिलाने पर औसत, आंकड़े वाला सवाल है, यही दस गुणे बीस, दस परिणामों का औसत बीस है मतलब योग दस गुणे बीस, बीस परिणामों का औसत दस है मतलब बीस गुणे दस, और बटे टोटल परिणाम कितने थे दस और ये बीस, मतलब ये भी दो सौ ये भी दो सौ मिला के कितना हो गया चार सौ, चार सौ बटे तीस, इससे कैंसिल, उत्तर कितना चालीस बटा तीन, या मैं इसको बोल सकता हूं तेरह दशमलव तीन तीन।
बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे कह रहा है तीन संख्याओं का औसत बारह है, इसमें सबसे बड़ी संख्या सोलह है, सबसे छोटी संख्या तथा सबसे बड़ी, सबसे छोटी संख्या सबसे बड़ी संख्या से आधी है, तो तीसरी संख्या क्या होगी? तीन संख्याओं का औसत बारह है। जैसे ही आपके दिमाग में ये आए तो आपके दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए कि योग कितना होगा, बारह तिहाई छत्तीस। मतलब मैं आपसे ये कह रहा हूं कि तीन संख्याएं अगर मैं ए बी सी लेता हूं तो इनका योग है बारह गुणे तीन, मतलब कितना है छत्तीस। अब आपसे कह रहा है कि सबसे बड़ी संख्या कितनी है, सोलह है। सबसे छोटी संख्या बड़ी संख्या की आधी है, अगर ये छोटी संख्या है तो ये इसकी आधी होगी, मतलब इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी आठ। बी की वैल्यू आपसे पूछी जा रही है। तो अब ये बताइए ये कितना हो गया छत्तीस, सोलह और आठ चौबीस, मतलब बी बराबर कितना हो जाएगा छत्तीस माइनस चौबीस, उत्तर कितना हो जाएगा बारह। अब आपसे क्या बोल रहा है, चार संख्याओं में से प्रथम तीन का औसत पंद्रह, अंतिम तीन का औसत सोलह, यदि अंतिम संख्या उन्नीस है तो प्रथम संख्या क्या होगी। वही जो तीन पैटर्न वाले सवाल थे उसमें से एक सवाल छूट गया था। प्रथम तीन संख्याओं, प्रथम तीन का औसत पंद्रह है, अंतिम तीन का औसत सोलह है, अंतिम संख्या कितनी है उन्नीस है। प्रथम तीन का औसत मतलब जो प्रथम तीन का जो योग है वो कितना हो जाएगा, प्रथम तीन का योग होगा तीन गुणे पंद्रह मतलब पैंतालीस। अंतिम तीन का मतलब अंतिम तीन का कितना हो जाएगा भाई, अंतिम तीन का जो योग है वो हो जाएगा तीन गुणे सोलह मतलब कितना हो जाएगा अड़तालीस। अब यहां देखिए अंतिम वाला बड़ा है, मतलब सवाल आपका क्या बन जाएगा, last minus first is equal to अड़तालीस माइनस पैंतालीस बराबर तीन है। अब आपको कौन सी संख्या दी गई है, लास्ट संख्या। लास्ट संख्या कितनी दी गई है, उन्नीस माइनस फर्स्ट बराबर तीन, मतलब minus first is equal to तीन माइनस उन्नीस बराबर ऋण सोलह, ऋण और ऋण कैंसिल, मतलब आपका उत्तर कितना हो जाएगा सोलह। बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है, तीन संख्याओं में से पहली संख्या दूसरे की दोगुनी। जब कभी भी तीन संख्याओं की बात आए तो हमें तीन संख्याएं कौन सी मान लेनी है, ए बी और सी। सवाल आपको कह रहा है पहली संख्या दूसरे की दोगुनी है, ये है पहली, ये है दूसरी, पहली दूसरे की दोगुनी है तो इसकी वैल्यू एक और इसकी वैल्यू दो। फिर बोल रहा है और तीसरी की आधी है, मतलब ए और सी की बात हो रही है। ये एक बात ध्यान रखिएगा, पहली संख्या अगर तीसरे की आधी है मतलब तीसरी संख्या पहले की दो गुनी है, या अगर आपको सीधे सीधे लिखना है पहली तीसरे की आधी है मतलब ये एक है तो ये एक बटा दो है, तो ये दो इधर चला जाएगा, मतलब वन इज टू टू। इन दोनों में हमें देखना यह है कि दोनों में कॉमन क्या है, तो दोनों में कॉमन क्या है, ए है। ए अगर कॉमन है तो हमें ए को बराबर करना है, ए को बराबर करना है तो ए की वैल्यू यहाँ दो है, ए की वैल्यू यहाँ एक है, मतलब सीधी सी बात है यहाँ दो का गुणा हो जाएगा। तो A is to B is to C बराबर ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी दो, बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी एक और सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी चार। अब आपको क्या कहना है, तीनों संख्याओं का औसत कितना है, छप्पन है। औसत अगर छप्पन है तो योग कितना होगा, छप्पन गुणे तीन। मतलब मैं ये कह सकता हूं कि दो धन एक धन चार बराबर है तीन गुणे छप्पन। चार दो छह एक, सात बराबर तीन गुणे छप्पन, तो सात अठे छप्पन, मतलब एक की वैल्यू किसके बराबर है, चौबीस के बराबर है। तो पहली और तीसरी का अंतर, इन दोनों के डिफरेंस की बात हो रही है। तो चार में से दो गया तो कितना आ जाएगा, दो, और एक की वैल्यू अगर चौबीस है तो दो की वैल्यू हो जाएगी चौबीस गुणे दो बराबर कितनी हो जाएगी, अड़तालीस। यह है आपका सवाल। थोड़ा सा इसमें रेशियो का मामला है। रेशियो में अभी जब हम रेशियो का टॉपिक डिस्कस करेंगे तो उसमें रेशियो की बैलेंसिंग कैसे होती है, फिलहाल के लिए आप केवल इतना समझ लीजिए कि जब कभी भी इस तरीके के दो अनुपात दिए गए हो तो हमें यह देखना है कि दोनों में से कॉमन क्या है, और दोनों में कॉमन क्या है, ए है। ए की वैल्यू हमें हर हाल में बराबर करनी है। ए की वैल्यू यहाँ दो थी, यहाँ एक थी, इस एक को दो बनाने के लिए मुझे दो का गुणा करना पड़ेगा और दो का गुणा न केवल एक पे होगा बल्कि दो पे भी होगा। बात करते हैं अगले सवाल की। अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है, तीन संख्याओं में पहली संख्या दूसरे की दो गुनी परंतु तीसरे की आधी है। तीन संख्या है, फिर वही बात है, ए बी और सी। पहली संख्या दूसरे की दो गुनी है, मतलब ए इज टू बी, अगर ये एक है तो ये कितनी हो जाएगी दो, और तीसरी की आधी है, मतलब ए इज टू सी। मैं अब पिछली बार भी मैंने यही बताया था, तीसरी संख्या की आधी है, तीसरी की आधी है मतलब तीसरी संख्या पहले की दोगुनी है, मतलब ये हो जाएगा दूसरी संख्या की दोगुनी परंतु तीसरी संख्या की आधी है। तीनों संख्याओं का औसत छप्पन है, तीनों संख्या ज्ञात करें। कुल मिलाकर के ये वही सवाल है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। दोस्तों आज के इस टॉपिक में हमने कोशिश की है कि संख्याओं से आधारित जो मूलभूत सवाल है उनको हम आपके सामने ला सकें। इसके नेक्स्ट पार्ट में या औसत खत्म होने के बाद औसत से संबंधित जितने भी सवाल एसएससी में, RAILWAYS में और VYAPAM में पूछे गए हैं और जो सवाल आपके बेसिक से थोड़ा सा हटके होंगे उन सवालों का हम एक अलग वीडियो बनाएंगे। इसके अलावा भी अगर इससे संबंधित कोई सवाल आपके दिमाग में है जो आपसे नहीं बन रहा है या आज जो हमने पढ़ाया है इसमें कोई कॉन्सेप्ट अगर आपकी समझ में नहीं आया है तो कृपया करके उसी पर आप कमेंट करें, उसका तुरंत में आपको जवाब दिया जाएगा और अगले वीडियो में आपके सवाल को शामिल करने की भी कोशिश की जाएगी। यदि आपका, आपको आज का यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.